पाकिस्तान में अपना अगला प्रधानमंत्री चुनने के लिए फरवरी में मतदान होगा, जैसा कि आज़ादी के बाद से होता आया है। पाकिस्तान में चुनाव विवादों से घिरे रहे हैं, जिनमें सर्वशक्तिमान सेना का हस्तक्षेप और भ्रष्टाचार, आर्थिक कुप्रबंधन और मतदाता धोखाधड़ी के व्यापक आरोप शामिल हैं। चुनावी इतिहास। पाकिस्तान के जन्म के शुरुआती वर्षों में 1935 के भारत सरकार अधिनियम के मार्गदर्शक सिद्धांतों के तहत इसके चुनावी ढांचे का निर्माण देखा गया। देश में शुरुआती चुनाव निर्णायक थे, जिन्होंने संघीय और राज्य शक्तियों के बीच लंबे समय से चले आ रहे विभाजन के लिए मंच तैयार किया और पूर्वी पाकिस्तान को स्वायत्तता प्रदान की, जो अंततः बांग्लादेश में अलग हो गया। तब से पाकिस्तान चुनावों का परिदृश्य सैन्य शासन के साथ बीच-बीच में लोकतांत्रिक शासन के हस्तक्षेप से आकार लेता रहा है। सेना पाकिस्तानी राजनीति में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है और इसे चुनावों के पीछे मुख्य प्रेरक शक्ति माना जाता है, जैसा कि इंडियाना यूनिवर्सिटी के प्रोफेसर सुमित गांगुली ने the future of ISIS नामक पुस्तक में तर्क दिया है। कोई भी उम्मीदवार सेना प्रमुखों के समर्थन के बिना सफल नहीं हो सकता है और जो कोई भी प्रतिष्ठान के खिलाफ जाता है उसे गिरफ्तारी, निर्वासन या इससे भी बदतर जोखिम का सामना करना पड़ता है। पाकिस्तान के पूरे अशांत अतीत में सैन्य जनरलों ने चुनावों को नियंत्रित किया है और कई बार देश का नेतृत्व स्वयं किया है। 1970 के दशक में पूर्वी पाकिस्तान की हार का बोलबाला था और इसका प्रभाव पाकिस्तानी पंजाब के राजनीतिक दलों पर पड़ा। 1980 के दशक में जनरल जियाउल हक का सैन्य शासन देखा गया, जिसके बाद 1990 के दशक में राजनीतिक।